अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel kitchen with Mehwish. मैं हूं Chef Mehwish Gee और ये है मेरे पापा।
अस्सलाम।
कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश रहें, आबाद रहें, अपने घरों, अपने भरों, अपने छोटों के साथ अल्लाह की हिफाजत में। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। हर घर का एक सवाल आज खाने में क्या है, तो बहुत ही मज़े की हम recipe बना रहे हैं। उम्मीद करूँगी कि आपको पसंद आएगी। और अगर आप चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट recipe आपकी पसंद की बनाऊँ तो जल्दी से यूट्यूब को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में अपनी फेवरेट recipe का नाम लिखें, इस वीडियो को शेयर करें। तो चलें आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं।
अल्लाह पाक ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे कमाने वालों की, पकाने वालों की और खाने वालों की। तो आज मैं आपकी रिक्वेस्ट पे लेके आई हूँ dahi baliya। ये लाहौर में सबसे मशहूर है और हर ढाबे पे आपको लाजमी मिलेंगी। अच्छा, यहाँ पर जो है ना मैंने वन के जी जो है दही ले ली है, ठीक है। और दही में हमने घर के बिल्कुल आम मसाले इस्तेमाल करने हैं, जिसमें सबसे पहले जाएगा दो चाय के चम्मच चाट मसाला। इसकी भी मैंने आपको recipe सिखाई है, आप सर्च करें chaat masala recipe by chef Mehwish Gee तो वो आ जाएगी। कुछ भी बनाना है ना तो आपने अपनी recipe का नाम और मेरा नाम लिख देना है तो वो आ जाएगी। अब यहाँ पर जो है ना ये दही में कौन सी ऐसी चटनी है, ग्रीन चटनी, जिसमें नमक एक चाय का चम्मच लिया था और इसमें हरा धनिया, पुदीना और हरी मिर्चें, ये सिर्फ मैंने दो दो खाने के चम्मच लिया, थोड़ा सा पानी ऐड किया और उसको ब्लेंड कर लिया। अब एक ही चाय का चम्मच मैंने इसमें नमक ऐड किया और एक ही चाय का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, ठीक हो गया। अब इसके अलावा आपने बहुत ज़्यादा कुछ भी ऐड नहीं करना, तो एक चाय का चम्मच मैंने मज़ीद और ऐड कर लिया था। अब इन चीज़ों को आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है। धन ये ग्रीन चटनी इतनी आसान है बनानी, सिंपल आप थोड़ा सा धनिया, पुदीना, हरी मिर्ची और नमक लें और थोड़ा सा पानी डाल के जग में जिसमें हम जूस बनाते हैं ना वो आप इसमें डालें और इसको इस तरीके से अच्छे से फेंट लें। और अब आपने क्या करना है, अब आपने मेरा चैनल आज में सब्सक्राइब कर देना, जिससे मैं बेहद खुश हो जाती हूँ, ताकि मैं मज़ेदार और झटपट आसान रेसिपीज़ आपके लिए लेके आती हूँ। आलू जो थे मेरे पास तीन अदद थे, ठीक है, नॉर्मल साइज़ के थे। अगर आपके पास बड़े साइज़ के हैं तो दो भी दो भी आप यूज़ कर सकते हैं, बॉयल किए हुए आलू, ठीक है। और चने जो थे वो भी मेरे पास हाफ़ कप था, जिसको मैंने बॉयल कर लिया था। और यहाँ पर दो अदद मेरे पास टमाटर थे, जिसको मैंने इस तरीके से बारीक बारीक कट कर लिया। अच्छा, ये बिल्कुल झटपट और आसान recipe है, इतनी जल्दी ये बन जाती है। अब यहाँ पर प्याज जो है, प्याज भी मैंने जो है ना बड़ा मीडियम साइज़ का एक लिया था, जिसको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक लच्छे की तरह काटा है और इसको नमक लगा के अच्छे से धो लिया। ये हो गया। अब यहाँ पर भलियाँ मैंने ली हैं, ये भी मैंने आपको भलियाँ घर पे बनाना सिखाई हैं। एक कप यहाँ पे मैंने ये यूज़ की हैं। इसको जो है ना आपने थोड़ा सा पंद्रह से बीस मिनट के लिए पानी में डिप करके रख लेना है और फिर इसको पानी वो निकाल के इसमें ऐड कर लेना। अब ये जो दही हमने तैयार की थी वो अब आपने ऐड करनी है। और चाट मसाला आपने कम ऐड करना है, वो किस टाइम ज़्यादा करना है मैं अभी आपको बताती हूँ। आपने सर्च करना है baliya recipe by chef Mehwish Gee, तो वो आ जाएगी।
और भल्ले भी मैंने आपको सिखाए हैं, बूंदी भी सिखाई है। आपने सिंपल अप मेरा और रेसिपी का नाम लिखना तो ये सारी झटपट आसान रेसिपीज़ आपके सामने आ जाएंगी। रमज़ान स्पेशल सारी रेसिपीज़ थी। अब दही जो हमने मिक्स की थी, अब इन सब चीज़ों को मिला के अब आपने मिक्स कर लेना। और चाट मसाला मैंने क्यों बताया था कम ऐड करना है, क्योंकि हमने चाट मसाले के साथ इसके ऊपर डेकोर करना है। इससे ना थोड़ी एक अलग सी लुक आ जाती है, इसको देखते ही दिल करता है कि ये कोई बहुत ही यम्मी चीज़ है और इसको जो है ना हमने खाना है। अब चारों तरफ से आप इसको डेकोर करें, थोड़ी सी ग्रीन चटनी भी लगाएं और हल्का सा ज़ीरा लगाएं, तो इसको इस तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे कमाने वालों की, पकाने वालों की, खाने वालों की। इतनी झटपट और इतनी आसान रेसिपी थी, आपको कैसी लगी?
तो कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। और अगर आप चाहते हैं कि हम नेक्स्ट रेसिपी आपकी पसंद की बनाएं तो जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम लिखें और मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।